Hello students, class 11th accountancy unit 6 accounting for BILLS OF EXCHANGE हमारा चल रहा था, जिसमें हम डी के गोयल के बुक से BILLS OF EXCHANGE के प्रैक्टिकल क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर 1 टू 9 तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। हम सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको देंगे वन बाय वन करके, लेकिन आप सॉल्यूशन तभी देखोगे जब आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा। तब आप पहले खुद से प्रैक्टिस करो, खुद से बनाने की कोशिश करो, नहीं बनता है फिर सॉल्यूशन देखना, यही सही अप्रोच है आपके पढ़ाई का। तो क्वेश्चन नंबर 10 जो है आज हम डिस्कस करेंगे और इसके बाद लगातार हम सारे टॉपिक को कवर कर लेंगे। तो जितना भी टॉपिक है एग्जाम्पल से तो मैंने आपको समझा ही दिया है, तो ये बात आप ध्यान रखना कि जितना भी आपका टॉपिक है ये सारा कुछ मैंने आपको एग्जाम्पल में समझा दिया है। तो जितना भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपका है गिवन वो आपसे बन जाना चाहिए, नहीं है तो आप एग्जाम्पल से सहारा ले सकते हो, देख सकते हो, वहाँ से आपका सॉल्यूशन निकल करके आ जाएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 10 है, बहुत ही आसान है आपका, इसको हम सॉल्व करते हैं। अलग-अलग सिचुएशन है दिया हुआ इसमें, देखिए क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 10, स्टार्ट करते हैं सीधा। X draw on Y a bill for rupees 4000। तो एक्स जो है ड्रॉ किया है कितने का बिल, 4000 का वाई के ऊपर। इतना बार बार हमको समझाने की ज़रूरत नहीं है फिगर बना के, लेकिन चलिए मान लीजिए आप पर्टिकुलरली यही क्वेश्चन देख रहे हैं तो इसमें आपको क्लैरिटी आनी चाहिए। हाँ, कितना है, एक्स है और वाई है। इसने 4000 रुपये का सामान बेचा एक्स ने वाई को 4000 रुपीज़ का, और कहता है कि 4000 का, अ, यहाँ पर बिल ड्रॉ किया एक्स ने वाई के ऊपर, which was duly accepted by Y. तो यहाँ पर क्या हुआ कि इस बिल, जो बिल बना 4000 रुपीज़ का, इसने एक्स पे साइन, एक्स ने इस पे साइन किया, सेलर ने साइन किया और वाई ने भी इसको एक्सेप्ट किया, मतलब वाई ने भी अपना इस पे साइन किया, और वाई क्या करता है, इस बिल पे साइन करके ये दे देता है एक्स को, यानी सेलर को। ठीक है, Y met the, uh, bill on its due date. तो इसका जो ड्यू डेट था उस पर वाई ने पैसा किसे दे दिया, यहाँ पर सेलर को या जिसे भी पैसा देना था उसे दे दिया। मतलब कहने का है कि इस बिल का पैसा वाई ने दिया। अब किसे दिया, जिसको एक्स बोला होगा उसको दिया होगा या एक्स को पे किया होगा, अलग-अलग सिचुएशन हो सकता है इसमें।
तो कहता है कि so what entries would be passed in the books of X and Y under each of the following circumstances. तो अलग-अलग सर्कमस्टांसेस, अलग-अलग सिचुएशन, या कह सकते हो कि अलग-अलग केस दिया हुआ है इसमें। इसमें कहता है कि आप क्या जर्नल एंट्री पास करोगे। पहला कहता है if X retains the bill till due date, तो अगर एक्स जो है इस बिल को अपने पास रखता है, पहला केस, तो क्या जर्नल एंट्री पास करेंगे दोनों के बुक्स में, आपका एक्स में भी और वाई में भी, क्या जर्नल एंट्री पास करेंगे। <clears throat> If X discounts the same with his bank paying rupees hundred for discount, अच्छा ठीक है, तो यहाँ पर क्या कहता है कि अगर एक्स ने इस बिल को डिस्काउंट करवा लिया तो क्या जर्नल एंट्री पास करेंगे, है ना। और यहाँ पर जो है paying rupees hundred for discount, तो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ जो है वो डिस्काउंटिंग चार्जेस भी लगा है। इसका कैसे जर्नल एंट्री पास करेंगे हम देखेंगे वन बाय वन करके। थर्ड नंबर कहता है if X endorses the same of his creditors Z, तो बोलता है कि यहाँ पर अगर एक्स ने, अ, जेड को, जो कि इनका क्रेडिटर था, उसको इंडोर्स कर दिया, बिल दे दिया, in full settlement of his debt of rupees four thousand eighty rupees, तो जो डेट था एक्स के ऊपर वो फोर थाउजेंड एटी रुपीज़ का था, लेकिन यहाँ पर कितना बिल जो है इंडोर्स किया अपने क्रेडिटर जेड को, तो फोर थाउजेंड का मतलब एट्टी रुपीज़ का डिस्काउंट मिला, देखेंगे इसको भी। और फोर्थ नंबर कहता है if X sends the bill to his bankers for collection, और बैंक में कलेक्शन के लिए बिल को भेजा तो क्या एंट्री होगा। तो ये सारा टॉपिक हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अब सिर्फ इसमें जर्नल एंट्री आपको पास करना है अलग-अलग सिचुएशन अलग-अलग केस में। चलिए यहाँ लिखते हैं, हम सॉल्यूशन करते हैं। Journal of X, journal of Y, यहाँ पर हो गया आपका ड्रॉअर और ड्रॉई के बुक में क्या करेंगे, या सेलर या आपका बायर के बुक में क्या क्या एंट्री करेंगे। पहला केस, पहला केस क्या कहता है यहाँ पर कि X retain the bill till due date. चलिए ठीक है, तो पहला केस से पहले क्या होगा, सबसे पहले आपका क्या करना होगा, सबसे पहले बिल ड्रॉ करोगे, ये वाला एक्स ये बिल को ड्रॉ करेगा तभी तो इस बिल के बिल को अपने पास रखेगा या किसी को इंडोर्स करेगा या बैंक में कलेक्शन के लिए भेजेगा। तो पहला केस स्टार्ट करने से पहले क्या करना होगा, एक्स को यहाँ पर बिल को ड्रॉ करना होगा। चलिए यहाँ पर सामान तो बेचा है तो यहाँ पर आप जनरल एंट्री बना सकते हो वाई टू सेल्स और यहाँ पर परचेस टू, अ, एक्स, ये बना सकते हो आप। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं कह रहा है कि सामान बेचा है उचा है, तो इसको आप इग्नोर कर सकते हो फिलहाल। लेकिन अगर आप बनाना चाहो तो जाहिर सी बात है कि एक्स ने वाई को सामान बेचा होगा उधार में, तभी ये चार हज़ार रुपये का बिल बना होगा। तो हम डायरेक्टली बिल को यहाँ पे ड्रॉ करते हैं।
जो सामान बेचा गया है एक्स के द्वारा और वाई के द्वारा जो खरीदा गया है उसका एंट्री फिलहाल अभी हम नहीं कर रहे हैं, सीधा हम बिल ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पर जो इसके लिए ये बिल बनेगा, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, इसके लिए एसेट है और पैसा देगा कौन, वाई इसका, तो वाई अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। कितने का बिल, फोर थाउजेंड। यही एंट्री है बिल को ड्रॉ करने का। बिल को ड्रॉ किया गया। अच्छा, इसने क्या करेगा, कोई यहाँ पर मैच्योरिटी डेट को पे कर दे रहा है, लेकिन यहाँ पे मैच्योरिटी डेट क्वेश्चन में गिवन नहीं है, तो यहाँ पर हम डेट के कॉलम में जनरल एंट्री में जब बनाओगे तो डेट के कॉलम में आप कुछ भी नहीं लिखोगे, case number one case number two सीधा लिखोगे। मैच्योरिटी डेट आपको निकालने के लिए नहीं दिया है तो आप अपने मन से सिर्फ एंट्री यहाँ पे पास करोगे, कोई डेट वगैरह नहीं लिखोगे। इसके लिए क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसके लिए हो जाएगा लाइबिलिटीज़, तो ये हो जाएगा बिल्स पेएबल अकाउंट, जितने का इसके लिए एसेट उतने का इसके लिए लाइबिलिटीज़, कितने का, फोर थाउजेंड रुपीज़ का। पेमेंट किसको जाएगा, एक्स को, तो एक्स अकाउंट यहाँ पे डेबिट हो जाएगा। चलो ये हो गया बिल ड्रॉ। अब इस बिल के साथ केस नंबर वन में क्या हो रहा है अलग अलग सिचुएशन में। पहला कहता है कि अगर एक्स इसे अपने पास रखता है तो क्या जनरल एंट्री पास करेंगे, बताइए। मैच्योरिटी डेट के दिन, मैच्योरिटी डेट के दिन केस नंबर वन है ना, पहली सुनवाई केस नंबर वन, ये बिल जो है अपने पास रखता है, तो क्या होगा, मैच्योरिटी डेट के दिन क्या होगा, इस बिल का पैसा मिल जाएगा एक्स को, अपने पास रखता है, तो यहाँ पर ये ड्रॉअर हुआ, ये ड्रॉ ड्रॉई हुआ और ये खुद पे भी हो गया, क्योंकि यहाँ पर जिसने ड्रॉ किया बिल को, जिसने बिल को बनाया उसी को पेमेंट भी मिल रहा है, इसलिए पे भी हुआ। तो ये बात भी आप ध्यान में रखना कि ड्रॉअर कौन है, ड्रॉई कौन है, पे कौन है। यहाँ पर इसको पैसा मिल गया तो बिल जो है, बिल का पैसा मिला, बैंक अकाउंट डेबिट करेंगे, बैंक बैलेंस बढ़ गया कितना से, फोर थाउजेंड से, और एसेट जो कि बढ़ा था अब घट गया, तो इसलिए हम इसको करेंगे bills receivable account credit four thousand से। हो गया। पहला केस में मैच्योरिटी डेट के दिन यहाँ पर एक्स को पैसा मिल गया। अच्छा, तो ये एंट्री क्या पास करेगा, पहला सिचुएशन के हिसाब से इसका लाइबिलिटी खत्म हुआ तो करेगा बिल्स पेबल अकाउंट, और बैंक से पैसा गया तो बैंक अकाउंट को क्रेडिट कर देगा, कितने से, फोर थाउजेंड से। ये केस नंबर वन हुआ जो कि बहुत सिंपल है आपका केस नंबर वन। इसके बाद ये हम बनाएं, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद दूसरा क्या होगा, ये आप भूल जाइए। केस नंबर टू, ये बिल ड्रॉ किया गया है, इसके बाद केस नंबर टू, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देखोगे सब कुछ क्लियरली आ रहा है, एक सेकेंड, हाँ, ये हो गया केस नंबर टू। इसके बाद केस नंबर टू यहाँ पर दूसरा क्या कहता है आप देखो, कहता है if X discounts the same with his bankers paying rupees hundred for discount. तो यहाँ पर क्या किया है एक्स ने, इससे क्या कर लिया है, डिस्काउंट करवा लिया है और सौ रुपये डिस्काउंटिंग चार्जेस दिया है। चलिए इसको हम अब <clears throat> समझते हैं कि क्या हुआ। Case number two, maturity date से पहले एक्स क्या करवा लिया, इस बिल को बैंक से डिस्काउंट करवा लिया। ये बिल था एक्स के पास, एक्स चला गया अपने बैंक में। कहाँ चला गया, अपने बैंक में चला गया। क्या लेकर के, इस बिल को लेकर के चला गया, अकेले हाथ नहीं गया, खाली हाथ नहीं गया। ये क्या गया, बिल को लेकर के बैंक चला गया। और बैंक में बोला क्या कि मैच्योरिटी डेट तो बाद में है, हमको अभी इस बिल का पैसा चाहिए। एक्स बोलता है जाकर के बैंक में, बोला कि ठीक है, बैंक वाला क्यों मना करेगा, इसको भी अपना कमाई करना है बीच में। तो बोला कि ठीक है, चार हज़ार रुपये का बिल है, हम आपसे अपना इंटरेस्ट ले लेंगे सौ रुपया, तो आपको हम देंगे थर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ या थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़। चार हज़ार का बिल था, लेकर के गया, लेकिन सौ रुपये बैंक वाला बोला कि हम रख लेंगे अपने पास और जब मैच्योरिटी डेट आएगा तो हम इसको वाई से वसूल लेंगे पैसा इस बिल को दिखा करके। तो फिलहाल ये गया बैंक में चार हज़ार का बिल लेकर के, बोला कि बैंक वाला बोला कि हम आपको सौ रुपये का क्या करेंगे, हम अपना इंटरेस्ट रखेंगे, ठीक है। तो ये सौ रुपया बैंक वाला रख लिया अपने पास, three thousand nine hundred rupees payment गया एक्स को, एक्स भी इसके लिए तैयार हो गया, चलिए ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, एक्स के अकाउंट में पैसा कितना आएगा, थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड। तो ये एंट्री क्या बनाएगा, बैंक अकाउंट डेबिट। अच्छा, बिल जो इसके पास था, देखिए यहाँ से अब दूसरा सिचुएशन यहाँ है, बिल जो इसके पास था ये बिल तो बैंक में चला गया तो एसेट कम हो गया, डेबिट था, एसेट था तो डेबिट, घट गया तो credit, bills receivable account credit. कितने का बिल था, कितने का बिल लेकर के गया, कितने का बिल गया, फोर थाउजेंड का बिल इसके हाथ से गया, यानी एसेट कम हुआ। तो बिल के सामने फोर थाउजेंड लिखेगा, अकाउंट में कितना पैसा आया, थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड, ये हुआ अकाउंट में पैसा आया। तो सौ रुपया जो है डेबिट साइड में वो डिस्काउंटिंग चार्जेस यानी एक्स का एक तरह से नुकसान हो गया। तो एक्स के बुक्स ऑफ अकाउंट में इसको लिखिएगा आप डिस्काउंटिंग चार्जेस अकाउंट को डेबिट करिएगा। डेबिट क्यों किए, debit all expenses and losses, यानी ये कह सकते हो कि सौ रुपया एक्सपेंस हो गया, यहाँ पर डिस्काउंट अलाउड हम नहीं लिखेंगे क्योंकि ये फिर हो जाएगा कि सेल और परचेस के केस में हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर जो है आप डिस्काउंट करवाए हैं बैंक से, तो यहाँ पर आप ज़्यादा सुटेबल लिखना क्या है, डिस्काउंट अलाउड वगैरह लिखने की जगह पे आप लिखिएगा डिस्काउंटिंग चार्जेस। डिस्काउंटिंग चार्जेस से ये पता चलेगा कि बैंक में जाकर के इसको डिस्काउंट करवाया गया है इस बिल को, यानी एक्सचेंज इनकैश करवाया गया है, और वो चार्जेस बैंक वाला सौ रुपये यहाँ पर काटा। तो ज़्यादा सुटेबल यहाँ पर डिस्काउंटिंग चार्जेस लिखना है, इसीलिए डिस्काउंटिंग चार्जेस ही आप यहाँ पे लिखिएगा। कौन सा रूल से? नॉमिनल अकाउंट के रूल से, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस के रूल से आपका यहाँ पर जाएगा। ठीक है, तो देखिए बिल चला गया, एसेट कम हो गया, क्रेडिट कर दिए, बैंक में अकाउंट पैसा आ गया और सौ रुपये का डिस्काउंट यहाँ पर जो है डिस्काउंटिंग चार्जेस यानी बैंक को बिल को इन कैश करवाने में लग गया ये सौ रुपये खर्च इसका, तो बैंक में इतना पैसा आया, ये हो गया। <clears throat> अच्छा, मैच्योरिटी डेट के दिन ये क्या करेगा? ये तो डिस्काउंट पहले करवा लिया होगा, लेकिन वाई क्या करेगा? वाई तो मैच्योरिटी डेट के दिन ही पैसा देगा, तो ये लिखिएगा यहाँ पर आप मैच्योरिटी डेट के दिन ये क्या करेगा, ये एक्स जो है ये पैसा का पेमेंट करेगा। अगर पैसे का पेमेंट करेगा, देखिए इसके बाद, इसके बाद पहला केस ये हुआ था और दूसरा केस आपका यहाँ पर है ना, दूसरा केस इसमें यहाँ पर हो जाएगा bills payable account debit, liability खत्म और बैंक से पैसा पेमेंट कितने का, ये तो देगा फोर थाउजेंड, ये कितना देगा फोर थाउजेंड। तो बैंक वाला को पैसा मिल जाएगा फोर थाउजेंड, एक्स को दिया था थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड, तो एक रुपये, एक हज़ार, सॉरी, एक सौ रुपये यहाँ पर बैंक अपना रख लेगा एज ए इंटरेस्ट के तौर पे। ठीक, केस नंबर टू ये हुआ, ये पैसा पेमेंट करेगा बस, इसको ये इनकैश करवा लिया एक्स, या एक्स क्या करता है इस बिल के सामने, इससे वाई को कोई लेना देना नहीं है, वाई को बस इतना ही मतलब है कि हमको पैसा पेमेंट करना है मैच्योरिटी डेट के दिन। केस नंबर थर्ड, इसके बाद बनेगा ये केस नंबर थर्ड। ऐसा मत समझिए कि ये लाइन से चल रहा है, है ना, इसके बाद ये, इसके बाद ये और इसके बाद अब केस नंबर थर्ड चलेगा। चलो क्या कहता है देखते हैं। हाँ, if X endorses the same to his creditor Z in full settlement of his debt of rupees four thousand eighty rupees. चलो क्या हो गया यहाँ पर कि ये इंडोर्स कर दिया किसे, जेड को। केस नंबर थर्ड एंडोर्समेंट का केस है, इसको हटाते हैं। केस नंबर थर्ड में क्या बोलता है कि एक्स इस बिल को किसे इंडोर्स कर दिया, तो जेड को, अपने क्रेडिटर को इंडोर्स कर दिया। ये बिल किसको दे दिया, फोर थाउजेंड का अपने क्रेडिटर को ये दे दिया बिल।
ठीक है। और डेट कितना था एक्स के ऊपर, यानी एक्स को चुकाना कितना पैसा था, फोर थाउजेंड एट्टी रुपीज़ चुकाना था, लेकिन बिल कितने का इसको दिया, ओनली फोर थाउजेंड का बिल दिया और बोला फुल सेटलमेंट हो गया। कहने का मतलब एक्स जो है चार हज़ार से ज़्यादा इसको नहीं देगा और जेड जो है मांगेगा भी नहीं इससे चार हज़ार से ज़्यादा। अस्सी रुपये ये जो एक्स्ट्रा पैसा था ये नहीं मांगेगा, क्योंकि फुल सेटलमेंट का मतलब होता है यहाँ पर कि जो एक्स्ट्रा पैसा है उसका लेन देन यहाँ पर नहीं होगा, जितने का बिल दिया है उतना ही का लेन देन यहाँ पर होगा। चलो इंडोर्समेंट का केस है, क्या करेंगे? बिल इसको इंडोर्स किया, बिल था किसके पास, अभी एक्स के पास, इंडोर्स किया तो debit the receiver, Z receive किया, कितने का बिल रिसीव किया बताइए, जेड को देना कितना था वो पहले यहाँ पे लिखिए। जेड को फोर जीरो एट जीरो ये देना था, जेड के सामने उतना ही अमाउंट आप लिखिएगा फोर जीरो एट जीरो, ठीक है। अब बताइए कि कितने का बिल दिया गया, तो इसके पास डेबिट था बिल एसेट, अब एसेट कम हो गया, बिल चला गया जेड के पास, तो बिल्स रिसीवेबल को क्या कर देंगे, क्रेडिट। बताइए बिल कितना है, चार हज़ार रुपये का, तो बिल के सामने चार हज़ार रुपये लिखिए आप, ठीक है। और अस्सी रुपये का एक्स को फ़ायदा हो गया, देखिए ना कितना पेमेंट करना था, चार हज़ार अस्सी रुपया, लेकिन पेमेंट बिल के तौर पे कितना किया, बिल दिया या चार हज़ार का, तो अस्सी रुपये का यहाँ पर बेनिफिट हो गया। तो यहाँ पर लिखिएगा आप एट्टी रुपीज़ क्रेडिट करेगा और क्या लिखिएगा, डिस्काउंट रिसीव्ड लिखिएगा इसको, क्या लिखिएगा आप इसको, discount received, discount received account कितना, एट्टी रुपीज़, फायदा हो गया इसको, इसीलिए आप लिखिएगा ये डिस्काउंट रिसीव्ड। क्लियर है बात? ये क्या कर दिया, जेड को इंडोर्स कर दिया। अब मैच्योरिटी डेट के दिन <clears throat> इसे क्या करना है, यहां से फिर आएगा आपका ये वाला, मैच्योरिटी डेट के दिन इसका लायबिलिटी खत्म, ये पेमेंट कर देगा, bills payable account debit to bank account. किससे पेमेंट करना है इसको कोई मतलब नहीं, बस इसको पेमेंट करना है। कितने का, जो बिल, जितने का बिल है उतना। तो बिल था आपका चार हज़ार का, चार हज़ार का इसका पेमेंट कर दिया, bills payable account to bank. अब यहाँ पे किसको पेमेंट किया गया, तो जेड को। लेकिन ये एंट्री क्या बनाएगा, ये एंट्री बनाएगा आपको सिर्फ पेमेंट का एंट्री ही बनाएगा। तो मैच्योरिटी डेट के दिन ये क्या कर देगा, पेमेंट कर देगा। तो यहाँ पे आप लिख लो ऊपर में मैच्योरिटी डेट के दिन, मैच्योरिटी डेट के दिन ये पेमेंट करेगा, bills payable account debit to bank account four thousand.
एकदम क्लियर है। अच्छा, आप एक बात क्वेश्चन में तो नहीं कहा है, लेकिन लगे हाथों अगर आप बनाना चाहो तो बताइए कि अगर इंडोर्सी जेड के बुक्स ऑफ अकाउंट में बनाना रहता तो क्या एंट्री बनाते हैं, बताइए। यहाँ पर अगर जेड्स के बुक्स ऑफ अकाउंट में एंट्री बनाना होता तो यहाँ पर जेड के यानी इंडोर्सी कहलाएगा ना ये, तो जेड के बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या एंट्री बनता, तो ये एंट्री बनाता अपना बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, बनाने के लिए नहीं कह रहा है लेकिन हम ब-, इसके अगेंस्ट में क्या एंट्री पास करेंगे, bills receivable account debit to, आ, कौन दिया बिल, एक्स, तो एक्स, और इसको, अ, डिस्काउंट जो है दिया है, तो यहाँ पर लिखिएगा बिल्स रिसीवेबल डिस्काउंट अलाउड और यहाँ पर एक्स, तो एक्स को पेमेंट कितना करना था 4080, डिस्काउंट दिया 80 रुपीज़ का यहाँ पर, तो बिल कितने का हुआ, एसेट बना 4000 रुपीज़ का। क्लियर है। जो बिल इसको दिया वो बिल इसके पास आया, इसके लिए एसेट बन गया 4000। देखो यहाँ भी इंडोर्सी के बुक में कह रहे हैं 4000, यहाँ भी इसके लिए डिस्काउंट 80 रुपीज़ फ़ायदा, इसके लिए 80 रुपीज़ क्या हो गया नुकसान, यानी डेबिट कर दिया, एक्सपेंस हो गया। और जेड को कितना पेमेंट करना था यहाँ पर 480, एक्स को कितना पेमेंट करना था 4080। तो ये अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में वो एंट्री बनाएगा, फिलहाल उसको बनाना नहीं है, लेकिन हम आपको सब कुछ केस बता रहे हैं, वो अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में ये एंट्री बनाता है। ठीक है, फिलहाल इस, इस एंट्री के अगेंस्ट ये अब मैच्योरिटी डेट के दिन ये वाला बिल का पेमेंट होगा तो एंट्री ये क्या बनाएगा, देखिए मैच्योरिटी डेट के दिन जब पेमेंट होगा, इसको ये पेमेंट करेगा तो ये एंट्री क्या बनाएगा, ये एंट्री बनाएगा bank account debit to bills receivable account, कितना, जितने का बिल है 4000, इसके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। तो ये मैच्योरिटी डेट के दिन वाई ये एंट्री बनाएगा और जो है जेड इंडोर्सी ये एंट्री बनाएगा। फिलहाल ज़्यादा दिमाग लड़ाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी दिमाग लड़ाइएगा तो अच्छा रहेगा, सब कुछ आपको समझना है। क्योंकि फिर से एक बार ये इंडोर्स किया, जिस डेट को भी किया होगा तो उसके अगेंस्ट में ये एंट्री क्या बनाया होगा, इंडोर्सी ये एंट्री बनाया होगा। ठीक है, इसके बाद मैच्योरिटी डेट के दिन वाई पेमेंट किया होगा और ये पेमेंट रिसीव किया होगा, तो ये वाई ये एंट्री बनाएगा और जेड यानी इंडोर्सी ये एंट्री बनाएगा। ठीक है, ये अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में कोई भी एंट्री नहीं बनाएगा। केस नंबर थर्ड के बाद केस नंबर 4, ये आपको बनाने के लिए कहा नहीं गया था, बस हम आपको बता दिए नॉलेज के लिए। अ, केस नंबर 4 क्या कहता है देखते हैं।
बोलता है if X send the bill to his banker for collection. अब अपनी सेफ्टी के लिए यहाँ पर एक्स क्या करता है कि बिल को क्या करता है, कलेक्शन के लिए भेज देता है बैंक में कि बैंक जो है आप कलेक्ट करके हमको बिल का पैसा मेरे अकाउंट में क्रेडिट कर देना। ठीक है, तो क्या एंट्री बनेगा अब केस नंबर फोर, इसके बाद ये बनेगा, है ना। अभी तो ये बनाए थे, इसको तो बनाना नहीं था, अब इसके बाद ये यहाँ पर हम बनाएंगे केस नंबर फोर। इसको थोड़ा सा हटाते हैं। एक्स के पास बिल है और एक्स क्या किया, कलेक्शन के लिए बैंक में भेज दिया, तो बैंक वाला रिसीव किया, डेबिट the receiver, यहाँ पे लिखेंगे bills sent for collection account debit. कितने का बिल था इसके पास, चार हज़ार का, भेज दिया चार हज़ार का बिल। और देखिए बैंक वाला रिसीव कर लिया, bill sends for collection account debit, और बिल इसके पास से चला गया, तो डेबिट था, अब क्या हो जाएगा, क्रेडिट, चला गया बिल इसके पास से। लो, इस एंट्री के अगेंस्ट ये कोई एंट्री अभी पास नहीं करेगा, इस एंट्री के अगेंस्ट अभी कोई नहीं, क्योंकि यह बिल कहाँ गया है, अभी बैंक में गया है। चलो बैंक में गया है, अब जगह चाहिए हमको यहाँ पर, ठीक है। अब क्या करेगा कि यहाँ पर कलेक्ट करके बैंक वाला एक्स के अकाउंट में क्रेडिट करेगा, तो याद रखिएगा बैंक एक्स के अकाउंट में क्रेडिट करेगा। यहाँ पर एक्स अपने बुक में क्या करेगा, तो अपने बुक में इसको डेबिट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका बैंक बैलेंस बढ़ जाएगा, बैंक अकाउंट डेबिट टू, क्या हुआ इसके पास, बिल्स, हटा रहे हैं हम इसको, बैंक अकाउंट डेबिट, डेबिट था bills sent for collection account credit, कितना आ जाएगा इसमें अकाउंट में, फोर हंड्रेड, फोर थाउजेंड, और यहाँ भी फोर थाउजेंड। ये पेमेंट कर देगा। इस एंट्री के अगेंस्ट हम क्या बनाएंगे यहाँ पर, bills payable account debit to bank. ये पेमेंट करने से इसको मतलब है, हम आपको बार बार बताएं हैं किसे पेमेंट करना है, जिसे भी पेमेंट करना हो, इसका लायबिलिटी हुआ ख़त्म, बैंक से गया पैसा, बस। तो ये, ये एंट्री बनाएगा। यहाँ पर देखिएगा तो bill send for collection debit है, क्रेडिट आपस में कट जाएगा, तो bank on debit to B R यहाँ पे रहेगा, जो कि पहले भी होता था। तो एक्चुअली में ये दोनों एंट्री को जोड़िएगा तो bank on debit to B R यानी बिल्स रिसीवेबल अकाउंट क्रेडिट ही होगा।
चलो ये सारा केस मैंने आपको बता दिया है, ये भी आपको समझ में आ गया। तो ये सारा केस आपका दिया हुआ था, इसमें, इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हो बाद में हमसे। खैर इसमें प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए क्योंकि आपको एग्जाम्पल में भी हम समझा चुके हैं। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 10। इसके बाद है आपका क्वेश्चन नंबर 11, वो हम डिस्कस करेंगे। इसमें देख लो आप, ये हो गया आपका 4 नंबर। तो बुक में कहे या ना कहे, अगर एंडोर्समेंट का केस दिया हुआ है तो आप ये वाला एंडोर्सी के बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या एंट्री बनाएंगे, आप इसको हर बार प्रैक्टिस कर लेना। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपका जो है, अ, बुक में तो दिया नहीं है बार बार आपको बनाने को, लेकिन अगर आप इसको बनाओगे तो आपको याद रहेगा, लंबे समय तक याद रहेगा। इसीलिए हमेशा बुक में कहे या ना कहे, जब भी एंडोर्समेंट का केस है तो आप एंडोर्सी के बुक में, अ, क्या एंट्री बनेगा यह भी आप उसमें बना लेना। तो यहाँ तक आप देख लो बच्चे। इसके बाद जो है हम क्वेश्चन नंबर 11, अ, जो है सॉल्व करवाएंगे। Thank you.